हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। मैं Rohitash Kumar अपने यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत करता हूं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में डिटेल से डिस्कस करेंगे जो कि history of modern india का है। तो आज हम इस वीडियो के अंदर Chhatrapati Shivaji Maharaj के बारे में डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। सबसे पहले अगर Chhatrapati Shivaji Maharaj के बारे में बात करें तो वो एक महान योद्धा थे मराठा साम्राज्य के, ओके। और उनके जन्मदिन के बारे में बात करें तो वैसे इतिहासकार इनका जन्मदिन है वो कुछ परफेक्ट डिटेल है वो नहीं बता पाते हैं कि उनका जन्मदिन है वो कब था, लेकिन महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा उन्नीस फरवरी को, नाइनटीन फरवरी को और उनके जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है महाराष्ट्र के अंदर, ओके। उनके फादर का नाम था शाहजी भोसले, मदर का नाम था जीजाबाई। ये आप साथ में स्क्रीन के ऊपर देखते चलिए। फिर रिलीजियस मेंटर के बारे में बात करें तो वो थे गुरु रामदास, ओके। रिलीजियस मेंटर कौन थे? गुरु रामदास। गुरु रामदास जी के कहने पर ही और उ-, उन्होंने जो, ए, जो मदरलैंड है उनके बारे में और ज्ञान प्राप्त किया था कि मातृभूमि की रक्षा है वो कैसे की जाती है। तो ये बेसिक डिटेल जो थी, ये जो रिली-, उनको रिलीजियस जो मेंटर थे उनके वो थे गुरु रामदास, ओके। तो ये हो गए गुरु रामदास, फादर हो गए शाहजी भोसले, मदर थी कौन है? जीजाबाई, ओके। अब इसके बाद आगे देखें तो ये हम बात कर चुके हैं कि वो एक वॉरियर किंग थे और अपनी बहादुरी के लिए प्रसिद्ध थे, अपनी टैक्टिक्स के रू-, के लिए प्रसिद्ध थे और जो उनके द्वारा जो एडमिनिस्ट्रेटिव प्रैक्टिसेस अडॉप्ट की गई थी उनके लिए भी वो और पॉपुलर थे, ठीक है। तो फिर आगे बात करें <clears throat> तो अगर अब साह ये जो शिवाजी महाराज हैं इनको पूना लाया गया था उनकी माताजी जीजाबाई के द्वारा, तथा एक पंडित जी और थे, एक ब्राह्मण थे, दादाजी कोंडादेव, ठीक है। स्क्रीन के ऊपर साथ में देखते चलिए, ये आपको नाम दिख रहा है दादाजी कोंडादेव, और उनकी मदर कौन थी? जीजाबाई। उनके सुपरविजन के अंदर उनको पूना लाया गया था वहाँ, और शिवाजी को और कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव स्किल्स के, के अंदर उनको ट्रेन किया गया, ठीक है, और उनको एक परफेक्ट वॉरियर बनाया गया था वहाँ पे दादाजी कोंडदेव के बार, के द्वारा, ठीक है। अब इसके बाद बात करें तो जो शिवाजी का एडमिनिस्ट्रेशन था या जो प्रशासन था वो मेनली अगर बात करें तो जो दक्कन के अंदर जो प्रशासनिक व्यवस्थाएं अडॉप्ट की जा रही थी उनके ऊपर और बेस्ड था, ठीक है। यानी जो शिवाजी का एडमिनिस्ट्रेशन था वो टोटली और डेक्कन एडमिनिस्ट्रेटिव प्रैक्टिसेस से और इन्फ्लुएंस्ड था, ओके। फिर नेक्स्ट देखें तो उनके टाइम पीरियड के दौरान जो इम्पोर्टेंट इवेंट्स थे उनके बारे में डिटेल से डिस्कस करते हैं। इवेंट्स के अंदर मेनली हम बैटल्स पढ़ेंगे, ठीक है, कि उनके द्वारा कौन-कौन से एरियाज कैप्चर किए गए थे, फोर्ट्स कैप्चर किए गए थे, ओके। तो सबसे पहले नाम आता है तोरण का जो किला था, कंक्वेस्ट ऑफ तोरण, ठीक है।
ये पहला किला था जो कि शिवाजी के द्वारा कैप्चर किया गया था 16 साल की उम्र में, at the age of 16 year. Okay, अब इसके बाद अगर बात करें तो इस तोरण फोर्ट के बाद में रायगढ़ और प्रतापगढ़ जैसी जगह भी शिवाजी के द्वारा कैप्चर की गई थी। फिर उसके बाद बात करें तो जो बीजापुर का सुल्तान था वो पैनिक हो गया था, किसकी वजह से कि ये सुल्तान, ये शिवाजी के द्वारा और ये जो एरियाज कैप्चर किए जा रहे थे, ये जो फोर्ट्स कैप्चर किए जा रहे थे, तब जो बीजापुर का सुल्तान था वो घबरा गया था कि कहीं बीजापुर पे अटैक नहीं कर दे, ठीक है। <clears throat> तो उन्होंने क्या किया, उस सुल्तान ने क्या किया, जो शिवाजी के पिताजी थे शाहजी भोसले, उनको जेल के अंदर डाल दिया था, ठीक है। इसके बाद शिवाजी ने और उसको बीजापुर के ऊपर कंट्रोल करने की कोशिश की थी और उसके ऊपर अटैक करने की भी कोशिश की थी। कब? 1659 के अंदर, देखिए सोलह सौ निवासी के अंदर देखिए, ठीक है। तो शिवाजी ने दोबारा बीजापुर के ऊपर अटैक करने की कोशिश की। तब जब बीजापुर का जो सुल्तान था उसने अपने जनरल, उसका नाम था अफजल खान, क्या नाम था? अफजल खान। देखिए स्क्रीन के ऊपर अफजल खान नाम था उसका, उसको भेजा था कि वो शिवाजी को कैप्चर करके लाए, ओके। लेकिन शिवाजी वहाँ से छूट पाने में या फिर स्केप होने में सक्सेसफुल रहे और शिवाजी ने अफजल खान की हत्या कर दी थी, ठीक है। किससे हत्या की थी? अब ये क्वेश्चन एक कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि शिवाजी ने जो बीजापुर का सुल्तान था उसके जनरल अफजल खान की हत्या की थी, तो कौन से हथियार से की थी? तो वो हथियार था बाघ नख, ठीक है। ये देखिए नाम लिखा हुआ है बाघ नख। अब ये बाघ नख क्यों कहा जाता है इसको, कि इसकी जो शेप थी वो टाइगर के और जो जबड़ा होता है उसके समान थी, तो इसलिए उसको बाघ नख कहा जाता है, ठीक है। तो इसकी सहायता से और शिवाजी ने अफजल खान की हत्या कर दी थी, ओके। 1662, सोलह सौ बासठ के अंदर बात करें तो बीजापुर के सुल्तान ने शिवाजी के साथ एक पीस ट्रीटी की थी, ठीक है, ये शांति की संधि, ठीक है, जिसके अंदर और बीजापुर के सुल्तान के द्वारा यह एक्सेप्ट किया गया कि जो भी और एरियाज शिवाजी के द्वारा कंक्वेयर किए गए हैं या कैप्चर किए गए हैं, जो जीते गए हैं, उन एरियाज़ का, उन टेरिटरीज़ का रूलर है, इंडिपेंडेंट रूलर है, वो है शिवाजी, ठीक है। तो शिवाजी को एज ए इंडिपेंडेंट रूलर इस पीस ट्रीटी के द्वारा एक्सेप्ट कर लिया गया था, ओके। तो ये थी कुछ बेसिक डिटेल वो इस तोरण के फोर्ट के बारे में, ठीक है। अब नेक्स्ट कंक्वेस्ट देखें तो वो है कोंडन फोर्ट। अब ये कोंडन फोर्ट कौन सा है कि ये जो कोंडना फोर्ट था ये नीलकंठ राव के अंडर कंट्रोल था, ठीक है।
अब एक बैटल हुआ यहाँ पे, एक युद्ध लड़ा गया था जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, और इसके ऊपर मूवी भी बन चुकी है तानाजी के बारे में। तो ये युद्ध तानाजी मालुसरे और उदयभान राठौड़ के बीच में लड़ा गया था, ठीक है। तानाजी मालुसरे कौन थे? शिवाजी के कमांडर थे, ठीक है, शिवाजी के सेनापति थे। और उदयभान राठौड़ कौन थे? ये जो रूलर जयसिंह फर्स्ट थे उनके द्वारा, और ये जो कोंडाना फोर्ट है इसके फोर्ट कीपर, इसके ऊपर फोर्ट कीपर रखे गए थे, ठीक है। यानी किले का जो रख रखाव और ध्यान रखने के लिए और उदयभान राठौड़ को जयसिंह फर्स्ट के द्वारा यहाँ पे रखा गया था, ओके। तो ये था कोंडाना फोर्ट, इसका भी कंक्वेस्ट शिवाजी के द्वारा किया गया था। इसके बाद नेक्स्ट देखें तो शिवाजी का कोरोनेशन, कि शिवाजी का जो राज्य अभिषेक था वो कब हुआ था। अब कोरोनेशन में एक बेसिक डिटेल हम पढ़ चुके हैं कि सोलह सौ चौहत्तर के अंदर इन 1674 शिवाजी ने खुद को इंडिपेंडेंट रूलर डिक्लेयर किया था कि जो मराठा साम्राज्य है उसका स्वतंत्र और रूलर है वो जो स्वतंत्र शासक है वो मैं ही हूँ। ये बात किसने कही थी? शिवाजी ने। कब? सोलह सौ चौहत्तर के अंदर, ओके। और खुद को उस टाइम छत्रपति नाम से और क्राउंड किया था, ठीक है। कहाँ पर? रायगढ़ के अंदर। इनका राज्य अभिषेक कहाँ हुआ था? रायगढ़ के अंदर। ये देखिए स्क्रीन के ऊपर लिखा हुआ है रायगढ़, ठीक है। और किस रूप में ये राज्य अभिषेक किया गया था? छत्रपति के रूप में, ठीक है। उनके द्वारा एक टाइटल अडॉप्ट किया जाता है, एग्जाम में कई बार आ चुका है। एक टाइटल अडॉप्ट किया गया था, एक उपाधि धारण की गई थी, हैदवे धर्मोदार का। देखिए हैदवे धर्मोदार का, इसका मतलब क्या होता है वो समझिए सबसे पहले। हैदवे धर्मोद्धारका का मतलब होता है protector of Hindu faith. Hindu लोगों का जो विश्वास है उसकी रक्षा करने वाला, उसको क्या कहा जाता है? हैदवे धर्मोद्धारका, ठीक है। अब ये टाइटल कहाँ अडॉप्ट किया गया था? हिंदवी स्वराज्य के अंदर। ये हिंदवी स्वराज्य क्या है? ये जब शिवाजी रूलर बना था, जब इंडिपेंडेंट रूलर डिक्लेयर किया था खुद को, तो उस टाइम जिस एरिया का, यानी जो कंक्वेर्ड टेरिटरीज थी शिवाजी की, उस एरिया को हिंदवी स्वराज्य कहा जाता था, ठीक है। तो उस एरिया के अंदर हैदवी धर्मोद्धार का नाम से टाइटल अडॉप्ट किया था, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट आता है गोलकुंडा। गोलकुंडा के साथ है अलायंस। गोलकुंडा के साथ संधि क्यों की थी? ये देखिए, इस संधि से शिवाजी फ़ायदा उठाना चाहते थे, तो और इसका फ़ायदा ये हुआ कि जैसे ही ये संधि की गई, गोलकुंडा के साथ अलायंस की गई, तो शिवाजी ने जो साउथ इंडिया है यानी बीजापुर, बीजापुर कहाँ पे है? कर्नाटका के अंदर, वहाँ पे कंपेनिंग की थी 1676 से 79, यानी सोलह सौ छिहत्तर से उन्यासी के बीच में बीजापुर कर्नाटक के अंदर और शिवाजी के द्वारा, और ये कंपेनिंग की गई थी। फिर यहाँ पे एक जिंगी नाम की जगह उसको कैप्चर किया गया था, वेलोर को कैप्चर किया गया था, और कई फोर्ट्स थे कर्नाटका के अंदर, उनको भी और शिवाजी के द्वारा कैप्चर कर लिया गया था, ठीक है। तो ये जो कंपेनिंग की गई थी इसके अंदर और इस अलायंस का फ़ायदा मिला था। ओके, नेक्स्ट देखिए, अब बात करते हैं शिवाजी के टाइम पीरियड के दौरान एडमिनिस्ट्रेशन। अब एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर सबसे पहले देखें तो जो शिवाजी का एडमिनिस्ट्रेशन था वो था, उसके अंदर एक मेन जो टर्म हमें सुनने को मिलती है वो अष्टप्रधान। अष्टप्रधान यानी कोर्ट के अंदर और आठ मुख्य व्यक्ति होंगे। ओके, तो अष्टप्रधान आपको एग्जाम के अंदर देखने को मिले कि अष्टप्रधान एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम कौन से रूलर के द्वारा अडॉप्ट किया गया था, तो वो थे शिवाजी महाराज। ओके, सबसे पहले अष्टप्रधान के अंदर देखें तो पेशवा। पेशवा कौन होते थे? फाइनेंस और जनरल एडमिनिस्ट्रेशन का काम पेशवा के द्वारा किया जाता था, यानी जो भी वित्तीय काम होते थे या जो सामान्य प्रशासन के जो कार्य होते थे वो पेशवा के द्वारा किए जाते थे। जैसे हम पढ़ते हैं कि मराठा रूलर्स के बाद में कौन आए थे? पेशवा, ठीक है। इनके बारे में भी हम डिटेल से पढ़ेंगे, maratha rulers के बारे में और प्लस में पेशवा के बारे में, उसके बारे में आप अपडेट रहिए, नेक्स्ट वीडियो है वो मैं डाल दूंगा इनके बारे में। फिर नेक्स्ट जो पोस्ट आती है वो है सेनापति। सेनापति का दूसरा नाम क्या था? सर ए नौबत। देखिए साथ साथ में देखते चलिए स्क्रीन के ऊपर, सर ए नौबत। इनका काम क्या था? ये जो मराठा चीफ्स थे, ये लीडिंग मराठा चीफ्स होते थे, जो कि बेसिकली किसके लिए पोस्ट किए जाते थे? ऑनर के रूप में, ठीक है। फिर नेक्स्ट देखें तो मजूमदार, मजूमदार अकाउंटेंट होते थे। फिर वाक्यनवीस, ये जो इंटेलिजेंस का काम करते थे और जो हाउस होल्ड अफेयर्स थे उनका ध्यान रखना और इस वाक्यनवीस का काम था। फिर है सूर्यनवीस। सूर्यनवीस कौन होते थे? Assist the king with his correspondence, वो राजा को और अपने करस्पॉन्डेंस से और सहायता करते थे, ठीक है। तो अब ये जो वाक्यनवीस और सूर्यनवीस है ये UPSC के एग्जाम में आ चुका है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ये दो दोनों पोस्ट है, वाक्यनवीस और सूर्यनवीस, ये UPSC में प्रीलिम्स में आ चुकी है। ओके, तो अब ये बाकी जो बची है इनमें से किसी में भी आ सकता है या फिर ये भी वापिस से रिपीट हो सकती है। फिर देखिए नेक्स्ट पोस्ट है दाबिर। जो सेरेमनीज होती थी उनका मास्टर होता था और राजा को फॉरेन अफेयर्स के जो मैटर्स होते थे उनको डील करने के अंदर वो हेल्प करता था, ठीक है। फिर न्यायाधीश, न्यायाधीश का मेनली काम जो होता है जज करना, ठीक है। और फिर नेक्स्ट थे पंडित राव, ये चैरिटेबल ग्रांट्स के इंचार्ज होते थे, यानी जो भी धर्म से रिलेटेड ग्रांट्स दी जाती थी, छूट दी जाती थी, जो भी अनुदान दिया जाता था, उनका कार्य कौन करते थे? ये पंडित राव करते थे। मेनली ये, ये जो पंडित राव थे ये टैक्स लगाया करते थे, जिसको चौथ या चौथाई कहा जाता था। क्यों? क्योंकि ये लैंड रेवेन्यू का एक बटा चार भाग होता था, इसलिए इसको चौथ या चौथाई कहा जाता था, ठीक है।
तो ये था बेसिक एडमिनिस्ट्रेशन शिवाजी के टाइम पीरियड के दौरान, ठीक है। और जो मेन मेन इवेंट्स थे वो हमने डिटेल से डिस्कस किए। और अब जो एक दो स्टेटमेंट मैं कह सकता हूँ जो बच्चे हैं वो नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जैसे ही मतलब एक जो ट्रीटी ऑफ पुरंदर हुई थी उसके अंदर हमें शिवाजी का नाम देखने को मिलता है, ठीक है। तो उसके अंदर हम पढ़ेंगे कि जो अब शिवाजी के बारे में पढ़ने के लायक इतना ही था, ठीक है। और जो ट्रीटीज़ की गई थी वो शिवाजी के द्वारा जो सेनापति या फिर जो उनके आदमी भेजे गए थे उनके बारे में पढ़ेंगे, तब उनका नाम आएगा, तब हम उनको डिटेल से डिस्कस कर लेंगे। तो ओके फ्रेंड्स, I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियोज़ आपको अच्छे लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और फ्यूचर में आने वाले वीडियोज़ के बारे में अगर आपको अपडेट रहना है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी साथ में ज़रूर दबाएँ। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक्स।